हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे IBPS PO, clerk और दूसरे सभी बैंकिंग एग्जाम्स के लिए फिलर्स और वोकेबलरी के कुछ क्वेश्चंस। तो ये क्वेश्चंस हालांकि clerk एग्जाम के लिए ज़्यादा सूटेबल हैं, लेकिन ये क्वेश्चंस IBPS PO और दूसरे PO एग्जाम्स में भी पूछे जा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इन क्वेश्चंस को। और आगे बढ़ने से पहले यहाँ इस टेस्ट सीरीज़ के बारे में मैं बताना चाहूँगा, यदि आप बेस्ट टेस्ट सीरीज़ लेना चाहते हैं adda two two four seven और इंग्लिश एडवांटेज चैनल की, तो ये टेस्ट सीरीज़ अवेलेबल हैं बैंक PO के लिए, bank clerk के लिए, ssc के लिए, दूसरे सभी एग्जाम्स के लिए। यदि आप इनको ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसके रिगार्डिंग रिक्वेस्ट आप ग्रुप में डाल सकते हैं और वहाँ से मैं आपको लिंक भेजूंगा। उस लिंक के थ्रू इस adda 247 की और इंग्लिश एडवांटेज की जो कंबाइंड टेस्ट सीरीज़ है इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए, इस तरह के क्वेश्चंस भी इस बार पूछे गए थे SBI PO में और SBI PO प्री में पूछे गए थे, और क्लरिकल एग्जाम में भी इस तरह के क्वेश्चंस आ सकते हैं। देखिए, इस तरह के क्वेश्चंस को करने के दो तरीके हैं। एक तरीका तो है इसका जो स्टूडेंट अप्लाई करते हैं, बहुत ही लेंदी तरीका है। बहुत ही लेंदी तरीके का मतलब यह है कि पूरा इस क्वेश्चन को पढ़ें और इस क्वेश्चन को पढ़ें और सारे मीनिंग आप समझें। तो ये जो तरीका है ये बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग तरीका है और इसमें बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होगा, उसके बावजूद भी आपके क्वेश्चन का सही आंसर नहीं निकल पाएगा। लेकिन बैंकिंग एग्जाम में किसी भी क्वेश्चन को, पर्टिकुलरली इंग्लिश सेक्शन को यदि आप सॉल्व कर रहे हैं तो उसमें आपको लॉजिक अप्लाई करना ही है। यदि आप लॉजिक अप्लाई करते हैं, ट्रिक के साथ क्वेश्चंस को करते हैं, पर्टिकुलरली इंग्लिश सेक्शन में, हालांकि दूसरे सेक्शंस में भी आपको लॉजिक को अप्लाई करना है, चाहे वो करंट अफेयर्स हो, चाहे वो मैथ्स या रीजनिंग हो, वहां पर सब जगह आपको सारे क्वेश्चंस को ट्रिक और लॉजिक के साथ करना है। यदि आप ऐसा करते हैं तभी आप बैंकिंग एग्जाम में सक्सेसफुल हो सकते हैं, क्योंकि टाइम फैक्टर जो होता है वहां पर एक बहुत क्रूशियल फैक्टर होता है। अब देखिए, यहां हम देखते हैं in Rome to to A N crowd. Crowd क्या है? नाउन है, ठीक है। देखिए, यो मैं ट्रिक सिखाता हूं वो किस पर बेस्ड है, वो लॉजिक पर बेस्ड है और इस चीज पर भी बेस्ड है, वो पार्ट ऑफ स्पीच पर भी बेस्ड है कि आपको पता होना चाहिए कि कौन सा वर्ड नाउन है, कौन सा वर्ड एडजेक्टिव है, किस वर्ड के साथ कौन सा वर्ड जाता है। ये एक सेंस यदि आपके अंदर आ जाता है तो आप इस तरह के क्वेश्चंस को विद इन सेकेंड्स बहुत आसानी से एक्यूरेसी के साथ सॉल्व कर सकते हैं। जैसे यहां पर क्राउड दिया है तो क्राउड क्या है? नाउन, यानी यहां पर आपको जो चाहिए वो एडजेक्टिव चाहिए, ठीक है। अब देखिए इन ऑप्शंस में से देखिए एक्सटर्पेट एक वर्ब है, ठीक है, स्क्वेल्च एक वर्ब है, ऑब्लिटरेट एक वर्ब है, इन ये तीनों वर्ब हैं। और जुबिलेंट क्या है? एक एडजेक्टिव है, क्राउड एक नाउन है। तो क्राउड यानी नाउन को मॉडिफाई करने के लिए एक एडजेक्टिव की जरूरत है, ठीक है। अब एडजेक्टिव इस पूरे क्वेश्चन में केवल एक ही दिया है, जुबिलेंट, और जुबिलेंट क्राउड हम बोल भी सकते हैं। सेकंड ऑप्शन में देखिए जुबिलेंट स्मॉल बॉयज भी हम बोल सकते हैं, तो इसलिए यहां पर आपका आंसर होगा सेकंड। देखिए, इस टेक्निक से यदि आप करेंगे तो पूरा क्वेश्चन पढ़े बिना, सारे मीनिंग जाने बिना आप बिल्कुल सही आंसर तक तीन या चार सेकंड में पहुंच सकते हैं।
और यही राज है, यही सीक्रेट है जो बैंकिंग एग्जाम में जो रैंकर्स होते हैं, जो फर्स्ट अटेम्प्ट में निकलते हैं, जो तीन से चार महीने की तैयारी में निकलते हैं, उन, उनका सीक्रेट जो है वो यही है कि वो ट्रिक के बेस पर क्वेश्चंस को करते हैं। ठीक है, तो स्टूडेंट क्या करेगा, स्टूडेंट इस पूरे क्वेश्चन को पढ़ेगा, यहां से शुरुआत करेगा, फिर यहां तक पढ़ेगा, ठीक है, फिर इस क्वेश्चन को पढ़ेगा, यहां से पढ़ेगा और फिर यहां तक करेगा, फिर ये चारों ऑप्शंस देखेगा। ये गलत तरीका है, इस तरीके से क्वेश्चंस को नहीं करना है आपको। ठीक है, तो arriving in Rome to a jubilant crowd and tearful relative, देखिए यहां पर भी रिलेटिव से पहले एक एडजेक्टिव आया है। रिलेटिव कैसे है, टीयरफुल है, क्राउड कैसा है, जुबिलेंट है। ठीक है, तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को आपको करना है, आपके लिए जरूरी नहीं है। एग्जामिनर चाहता है कि आपके अंदर एक इंग्लिश को समझने का एक सेंस हो, केवल यही एग्जामिनर आपसे चाहता है। एग्जामिनर आपसे एक्सपेक्ट नहीं करता कि आपको ये सारे पैराग्राफ, सारे मीनिंग, सारे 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 सेंटेंसेस आपको अच्छे तरीके से समझ में आए। ठीक है, तो आई होप ये, ये जो ट्रिक है ये आपको समझ में आई होगी। इसको, इसका आंसर जो होगा वो जुबिलेंट होगा। और इस वीडियो क्लास के थ्रू आ, मैं आपको वोकेबलरी भी पढ़ाऊंगा। वोकेबलरी हम सारे ऑप्शंस देखेंगे ताकि आपकी वोकेबलरी भी कवर हो। एक्सटरपेट का क्या मतलब है? एक्सटरपेट का अर्थ होता है इरेडिकेट और डिस्ट्रॉय कंप्लीटली। ठीक है, किसी चीज को हटाना, निकालना, रिमूव करना या पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय करना, एक्सटरपेट। ठीक है, एक्सटरपेट का अर्थ है इरेडिकेट और डिस्ट्रॉय कंप्लीटली। तो वोकेबलरी को याद करने का तरीका क्या है? वोकेबलरी को याद करने के दो तरीके हैं। एक तो होता है नीमोनिक ट्रिक। नीमोनिक ट्रिक में हम क्या करते हैं, उस वर्ड के मीनिंग को आप किसी भी रेफरेंस पॉइंट के साथ कनेक्ट कर देते हैं हम। ठीक है, तो ये मैं अभी बताऊंगा कि न्यूमोनिक ट्रिक से हम कैसे याद करते हैं इसको। और एक होता है रिवीजन। यदि सारे वर्ड्स को आप एक रजिस्टर में लिख लेते हैं और रेगुलर इंटरवल्स पर उसको रिवाइज करते हैं, संडे के संडे या जब भी आपको टाइम मिलता है उसको आप रिवाइज करते हैं, तो सारे वर्ड्स ये जो अभी आपको कठिन लग रहे हैं ये बहुत आसान और बहुत सरल आपको लगने लगेंगे यदि आप इनको बार बार रिवाइज करें। ठीक है, तो एक्सपर्ट, एक्स, एक्सटरपेट और इरेडिकेट, देखिए इन दोनों की साउंड सेम है, पेट और केट, पेट और केट, ये निमोनिक ट्रिक होती है, इसमें हम वर्ड्स को एक रेफरेंस पॉइंट के साथ कंबाइन करते हैं। एक्सटरपेट और इरेडिकेट ये दोनों सेम वर्ड है। जुबिलेंट, ठीक है, जुबिलेंट, तो जुबिलेंट का होता है एक्सट्रीमली हैप्पी, ठीक है, एक्सट्रीमली हैप्पी। तो जुबिलेंट को आप जुबली से याद कर सकते हैं। जुबली मतलब जैसे सिल्वर जुबली, गोल्डन जुबली जब हम मनाते हैं, जब हम बहुत खुश होते हैं तो हम ये इन इन जुबलीज को सेलिब्रेट करते हैं, सिल्वर जुबली, गोल्डन जुबली। तो जुबिलेंट को आप इस तरीके से याद कर सकते हैं। तो मेरे कहने का मतलब है कि इन वर्ड्स को याद करने के दो तरीके हैं। एक, आप इनको रजिस्टर में लिखिए और रेगुलर इंटरवल पर इनको रिवाइज करें, और एक है इनका न्यूमोनिक ट्रिक जिसमें हम एक वर्ड को, जैसे मैंने यहाँ पर जुबिलेंट को बताया कि जुबली से जोड़ दिया मैंने इसको, silver jubilee, golden jubilee, platinum jubilee. ये जुबली हम कब मनाते हैं? जब हम बहुत ज़्यादा खुश होते हैं, किसी चीज़ को सेलिब्रेट करते हैं। तो ये होता है नीमोनिक ट्रिक। इस नीमोनिक ट्रिक के ट्रिक की मदद से इन वर्ड्स को आप याद कर सकते हैं।
तो इस तरीके से आप अपनी नीमोनिक ट्रिक आप बना सकते हैं और उस तरीके से इन वर्ड्स को याद कर सकते हैं। यदि नीमोनिक ट्रिक से याद नहीं होते हैं तो फिर तो आपको रेगुलर, रेगुलरली इनको रिवाइज करना पड़ेगा। रिवाइज, रिवीजन जो है वो सेकंड बेस्ट टेक्निक है इन वर्ड्स को याद करने की। स्क्वेल्च एक्चुअली एक साउंड होती है, जैसे, जैसे हम, आ, जैसे हम कीचड़ में चलते हैं, कीचड़ हो और वहाँ पे हम चलें तो जो make a soft sucking sound such as that made by treading heavily through mud, mud में चलने की जो साउंड होती है उसको हम स्क्वेल्च बोलते हैं। ऑब्लिटरेट, ऑब्लिटरेट का अर्थ भी वही है जो एक्सटरपेट का है। अब देखिए इन तीनों की साउंड सेम है, एक्स, एक्सटरपेट, इरेडिकेट और ऑब्लिटरेट, ठीक है। आखिरी की जो साउंड है वो तीनों की सेम है, इसका अर्थ भी होता है वाइप आउट। तो इस तरीके से ये वर्ड्स भी हम कवर करते हैं इस वीडियो क्लास में। और अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको भी मैं आपको सेम ट्रिक से बताऊंगा। देखिए, Jane rather liked a man to be masterful, but Mr. Rochester seemed so bent on getting his own way that he was actually, he was actually मतलब वह कैसा था, तो ही तो एक प्रोनाउन हो गया, तो ही को मॉडिफाई करने के लिए यहां पर क्या चाहिए आपको, एक एडजेक्टिव चाहिए, ठीक है। अब इसमें से आप क्या करेंगे, इसमें से एक एडजेक्टिव निकाल लेंगे। सुपरसीड वर्ब है, एनिहिलेट वर्ब है, रिसेंट वर्ब है, इंपीरियस एडजेक्टिव है। आपका आंसर आ गया आंसर नंबर 4। इस आंसर को निकालने में मैंने कितना सेकंड लिया होगा, मैंने मैक्सिमम लिया 2 या 3 सेकंड और बिल्कुल सही आंसर मैंने बता दिया, ठीक है। अब इस आंसर को मैं जस्टिफाई कर सकता हूं, कई तरीके से मैं जस्टिफाई कर सकता हूं कि ये आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है। एक तरीका तो ये है कि मैंने यहां पर बताया कि यहां पर नाउन या प्रोनाउन आ रही है और नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई करने का काम केवल और केवल एडजेक्टिव करता है, ठीक है। किसी नाउन की विशेषता बताता है एक एडजेक्टिव, एक विशेषण। और इंपीरियस क्या है, एक एडजेक्टिव है। इंपीरियस मतलब इंपीरियल जैसा, इंपीरियल मतलब राजाओं जैसा। राजा कैसे होते हैं, राजा बहुत ज्यादा डोमिनेटिंग होते हैं, बहुत ज्यादा बॉस, बॉसी होते हैं, ठीक है। तो इंपीरियस का मतलब है जो थोड़े से बॉसी टाइप के हैं, जो थोड़े से डोमिनेटिंग हैं, उनको हम बोलते हैं इंपीरियस। तो यहां पर इंपीरियस वर्ड आएगा। अब देखिए सेकंड में देख लेते हैं हम, देखिए यहां पर क्या है, यहां पर देखिए फिर से नाउन आ गया है और नाउन को मॉडिफाई क्या करेगा, एडजेक्टिव करेगा। तो इसलिए इंपीरियस वर्ड यहां पर भी आपका आ सकता है, ठीक है। और ये जो क्वेश्चंस मैं आपको समझा रहा हूं ये रियल बैंकिंग क्वेश्चंस हैं और मैं आपको यहां पर, अ, आई होप कि मैंने सक्सेसफुली आपको बता पाया कि किस तरीके से 3 या 4 सेकंड में क्वेश्चन को आप सॉल्व कर सकते हैं। और बैंकिंग एग्जाम में आपको जो टाइम मिलता है वो 40 सेकंड का टाइम मिलता है एक क्वेश्चन के लिए। तो आप सोचिए कि कितना टाइम मिलता है आपको वहां पर और कितनी आसानी से आप 30 में से 18 से 20 नंबर आप आसानी से ला सकते हैं। और जो, जो कट ऑफ जाता है, हालांकि पहले तो 4 या 5 जाता था, लेकिन आजकल 10-12 जो कट ऑफ जाता है उसको भी आप बहुत आसानी से आप निकाल सकते हैं यदि इस ट्रिक को आप अपनाते हैं तो, ठीक है। तो इसमें बहुत सारा टाइम, बहुत सारा हेडेक आपका बच जाएगा। इस, इस ट्रिक में आपको क्या पूरा सेंटेंस नहीं पढ़ना है, केवल ट्रिक को अप्लाई करना है कि किस वर्ड के साथ कौन सा वर्ड जाएगा, ठीक है। पूरा सेंटेंस नहीं पढ़ना है, सारे वर्ड आपको जानना जरूरी नहीं है। बहुत सारा इसमें आपका लेबर और टाइम बचता है।
सुपरसीड का क्या मतलब है? सक्सीड होता है इसका मतलब। जैसे, जैसे ए जो है वो बी से आगे निकल जाता है, ठीक है, मतलब, अ, बी जो है वो रिटायर हो जाता है, ठीक है, तो उसकी जगह फिर ए आ जाता है, बी रिटायर हो जाता है और उसकी जगह ए आ जाता है, मतलब ए ने बी को क्या कर दिया? सक्सीड कर दिया, तो उसको हम बोलते हैं सुपरसीड, ठीक है। सुपरसीड मतलब उसकी जगह आ गया, या वो आप बोल सकते हैं कि वो उससे भी ज्यादा सुपर बन गया। तो इस तरीके से कुछ ना कुछ न्यूमेरिक ट्रिक से आप याद कर सकते हैं। एनीहिलेट, इसमें भी देखिए वही साउंड है जो मैंने लास्ट स्लाइड में आपको बताई थी, एट की जो साउंड है, ठीक है, ऑब्लिटरेट, एक्सटर्पेट, ऑब्लिटरेट, इन सभी की साउंड सेम है। इरेडिकेट और आपका, एनिहिलेट, इन सभी का मतलब होता है डिस्ट्रॉय करना, ठीक है। रिसेंट, ये भी एक बहुत कॉमन वर्ड है, काफी बार पूछा गया है। रिसेंट का अर्थ होता है किसी चीज को हटा देना, कैंसिल कर देना। सपोज आपने कोई, कोई रूल बनाया और उस रूल को अप्लाई कर दिया, उसके कुछ दिन बाद उस रूल को आपको हटाने की जरूरत पड़ रही है, तो उसको आप रिसेंट करेंगे आप, ठीक है, इसको हम बोलते हैं रिसेंट। इंपीरियस मैंने अभी बताया था, इंपीरियस मतलब इंपीरियल जैसा, इंपीरियल मतलब राजाओं जैसा, इंपीरियल, अ, जो होते हैं वो राजा होते हैं, राजा मतलब डोमिनियरिंग जिसका बहुत ज्यादा नेचर है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं इंपीरियस। तो देखिए कितने आसान तरीके से इस वर्ड को मैंने आपको याद करवा दिया। चलिए अब हम नेक्स्ट वर्ड देखते हैं और यहां पर पढ़ते हैं। यहां पर फिर से मैं वही ट्रिक आपको बताऊंगा और उस ट्रिक की मदद से देखिए आप, आप टाइमर लगा सकते हैं। मैं दो सेकंड में इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर आपको बताऊंगा। Natural selection in animal operates upon groups. यहां पर बात हो रही है ग्रुप्स की, ऐसे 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 एनिमल्स की जो ग्रुप्स में रहना पसंद करते हैं, और ऐसा कोई भी व्यक्ति या वस्तु जो ग्रुप में रहना पसंद करता है उसको हम बोलते हैं ग्रीगेरियस। सही आंसर है ग्रीगेरियस। अब आप कैसे भी लगा लीजिए इसको, देखिए कैसे भी आप लगा लीजिए, यहां पर भी आप लगा सकते हैं हैबिचुअल ग्रीगेरियस रिजॉर्ट, ठीक है, यहां पर भी आप ग्रीगेरियस का मतलब जो ग्रुप में रहना पसंद करता है, जो सोशेबल होता है, यहां पर आंसर होगा आपका ग्रीगेरियस। बाकी सारे वर्ड्स आपको नहीं भी पता है तही, तब भी आप इसका सही आंसर आप बना सकते हैं, सही आंसर आप निकाल सकते हैं। इसमें आप देखिए उस तरीके से भी कर सकते हैं जो मैंने नाउन और एडजेक्टिव की ट्रिक बताई थी। जैसे एनिमल जो है ये नाउन है, ठीक है, और यहां पर रिजॉर्ट जो है ये नाउन है, यानी यहां पर आपको जो वर्ड चाहिए वो एडजेक्टिव चाहिए, यहां पर वो क्या चाहिए, एडजेक्टिव चाहिए। और ग्रीगेरियस जो है वो एडजेक्टिव है, ट्रेवर्स जो है वर्ब है, गेन से एक नाउन है, इंप्यून एक एडजेक्टिव है, ठीक है, इंप्यून वर्ब की तरह भी यूज होता है। तो ग्रेगेरियस ही यहां पर एक एडजेक्टिव, तो उस हिसाब से भी यहां पर ग्रीगेरियस वर्ड ही सही हो सकता है, ठीक है। दो सेकंड में मैंने आपका इसको, इस, इसका आंसर निकाल के बताया। चलिए अब हम आगे पढ़ते हैं। ग्रीगेरियस सोशेबल मतलब जो ग्रुप में रहना पसंद करता है, ग्रीगेरियस, ग्रीगेरियस, ठीक है। ट्रेवर्स का अर्थ होता है क्रॉस करना, ट्रेवर्स मतलब क्रॉस करना, ट्रेवर्स मतलब क्रॉस करना। ग्रीगेरियस मतलब जो ग्रुप में रहना पसंद करता है। गेन से, गेन से का मतलब अपोज करना, किसी चीज को कॉन्ट्राडिक्ट करना, अपोज करना, कॉन्ट्राडिक्ट करना। इंप्यून का मतलब है किसी व्यक्ति के ऊपर आरोप लगाना, उसको रिस्पॉन्सिबल मानना, होल्ड रिस्पॉन्सिबल। इंप्यून मतलब होल्ड रिस्पॉन्सिबल।
यहां पर हम देखते हैं, यहां पर फिर से मैं वही ट्रिक आपको बताऊंगा, ठीक है। Her face was brilliant and glowing, उसका जो फेस था वो चमकदार था और चमक रहा था। But this glow was not one of the brightness, it suggested the fearful glow. देखिए यहां पर मतलब उसके चेहरे पर जो, जो ग्लो था वो, वो चमकदार नहीं था, वो किसी और चीज का ग्लो था। It suggested the fearful glow of a, a आ गया यहां पर, ए आ गया, इसका मतलब यहां पर आपको नाउन चाहिए, ठीक है। तो इसमें से आप नाउन देख लो, नाउन कौन सी है, इंट्रूड वर्ब है, निगेशन नाउन है, कॉन्फ्लैग्रेशन नाउन है, थ्वार्ट वर्ब है, ठीक है। अब निगेशन जो है उसका कोई ग्लो नहीं होता, निगेशन जो है उसका कोई ग्लो नहीं होता, इसलिए आपका आंसर होगा थर्ड। देखिए कितने सेकंड में मैंने इसका आंसर आपको निकाल के दिया है। कॉन्फ्लैग्रेशन का अर्थ होता है जो ब्लेज होता है, जो, जो आग होती है उसको हम बोलते हैं कॉन्फ्लैग्रेशन, ठीक है। इस तरीके से इनके आंसर निकालने हैं आपको। अब यहां पर हम कुछ वर्ड्स पढ़ते हैं। इंट्रूड का अर्थ होता है इंक्रोचमेंट, कहीं पर घुस जाना, इलीगली कहीं पर जब आप घुस जाते हैं तो उसको बोलते हैं अतिक्रमण या इंक्रोचमेंट, ठीक है। ब्रेक इन भी बोलते हैं इसको। तो यहां पर यह आंसर होगा इसका। निगेशन कैंसिलेशन होता है, निगेशन का अर्थ कैंसिलेशन होता है। और कॉन्फ्लैग्रेशन फायर या ब्लेज को हम बोलते हैं, कॉन्फ्लैग्रेशन फायर या ब्लेज को हम बोलते हैं। थ्वार्ट फ्रस्ट्रेट, किसी चीज को दबा देना, खत्म कर देना, उसको हम बोलते हैं थ्वार्ट। तो इस तरीके से इन सेंटेंसेस को आपको करना है। ये सभी सेंटेंसेस, इस तरह के सेंटेंसेस ssc एग्जाम्स में भी पूछे जाते हैं, तो ssc के लिए भी ये वीडियो क्लास बहुत काफी इंपॉर्टेंट रहेगी। ये नए पैटर्न के क्वेश्चन हैं, ठीक है। The person against whom these proclamation were directed at first them, but when the time came for them to be obeyed, all obeyed. देखिए यहां पर एक कीवर्ड देखिए बट दिया है। बट का मतलब यह है कि यहां पर जो जो वर्ड दिया है ओबे, इसका अपोजिट वर्ड यहां पर आएगा। देखिए कितनी आसानी से मैंने आपको बताया कि यहां पर चूंकि बट दिया हुआ है और यहां पर दिया है ओबे, तो इसका मतलब ओबे का अपोजिट यहां पर आपको चाहिए। ओबे का अपोजिट होगा आपका डिराइडेड, यानी हंसी उड़ाना। डिराइडेड यहां पर आपका सही आंसर होगा। देखिए कितने सेकंड में मैंने इसका आंसर आपका निकाला। अब आप इसको पढ़िए और इसको पढ़िए, बिल्कुल सही मीनिंग आपके सामने निकलेगा। और ये रियल क्वेश्चंस हैं आपके सामने, मैं जो सॉल्व कर रहा हूं ये रियल क्वेश्चन मैं सॉल्व करके आपको दे रहा हूं। यहां पर कुछ वर्ड मीनिंग्स पढ़ते हैं। प्रोमलगेट का मतलब होता है ब्रॉडकास्ट करना, ठीक है, किसी चीज को प्रचारित करना, उसको हम बोलते हैं प्रोमलगेट। बहुत अच्छा वर्ड है, काफी बार आया है ये, और सभी बैंकिंग और सभी ssc एग्जाम के लिए यूजफुल है। इसका इक्विवेलेंट जो वर्ड है वो है डिसेमिनेट।
डिसेमिनेट वर्ड को हम याद कर सकते हैं सेमिनार से। डिसेमिनेट मतलब सेमिनार। सेमिनार में हम क्या करते हैं, किसी भी चीज को प्रमोट करते हैं। तो डिसेमिनेट मतलब सेमिनार में हम जो करते हैं, सेमिनार में क्या करते हैं, प्रमोट करते हैं। तो डिसेमिनेट का अर्थ हुआ प्रमोट। इस तरीके से इन वर्ड्स को याद कर सकते हैं। प्रपोगेट यानी प्रमोट करना किसी चीज को, प्रपोगेट मतलब प्रमोट करना। डिराइड, डिराइड मतलब किसी व्यक्ति की हंसी उड़ाना, उसका मजाक बनाना, डिराइडेड, ये ईडी है, ठीक है। इन्वेडेड मतलब अटैक, आक्रमण। सैडल एक सीट होती है, जो हॉर्स के ऊपर जो सीट होती है, दैट इज कॉल्ड सैडल। अब देखिए यहां पर हम देखते हैं, He was extremely nervous and extremely jealous of other tanners and he covered his nervous jealousy <coughs> with friendliness. तो फ्रेंडलीनेस क्या है? नाउन है। फ्रेंडलीनेस दोस्ताना व्यवहार, ये नाउन है। और इस नाउन को मॉडिफाई करेगा यहां पर एक एडजेक्टिव। यहां पर आपको चाहिए एक एडजेक्टिव। नलीफाई वर्ब है, एब्रोगेट वर्ब है, सिंच एक नाउन है। सिंच का मतलब होता है आसान काम। आपका आंसर होगा थर्ड, क्योंकि इब्यूलेंट एक एडजेक्टिव है। देखिए अब इन चारों की मीनिंग मुझे नहीं पता, लेकिन मैंने फिर भी सही आंसर निकाल दिया। इन वर्ड, इन सेंटेंसेस की मीनिंग मुझे नहीं पता, इन सेंटेंसेस की मीनिंग मुझे नहीं पता, लेकिन मैंने सही आंसर निकाल दिया। और यही ट्रिक आपको जिता सकती है किसी भी बैंकिंग एग्जाम में, ssc एग्जाम में, और यही ट्रिक आपको रैंकर बना सकती है। इस ट्रिक को आपको अप्लाई करना है। ये बिल्कुल सही आंसर है इसका। देखिए नलीफाई का अर्थ होता है किसी चीज को, किसी चीज को एनल कर देना या इनवैलिडेट कर देना, किसी चीज को कैंसिल कर देना या उसको एनल कर देना। ये एक इंपॉर्टेंट वर्ड है एनल, ठीक है, A double N U L, annul. Abrogate का अर्थ होता है रिपील और डू अवे विथ, किसी चीज को हटा देना, कैंसिल कर देना, उससे छुपाना, उसको हम बोलते हैं एब्रोगेट। और इसी से मिलता जुलता एक वर्ड में और बता रहा हूं आपको, arrogate, A double R O G A T. Arrogate का मतलब होता है हत्याना, किसी चीज को सीज करना, ठीक है। तो एब्रोगेट का अर्थ होता है कैंसिल करना और एरोगेट का अर्थ होता है हत्याना किसी चीज को, ठीक है। इबुलिएंट, इबुलिएंट मतलब बहुत ज्यादा खुश या चीयरफुल। और सिंच का अर्थ होता है एक आसान काम, एक्सट्रीमली इजी टास्क, उसको हम बोलते हैं सिंच। चलिए आगे बढ़ते हैं, फिर से वही ट्रिक मैं आपको बताऊंगा। He is far too intelligent to utter such. Remark है यहां पर, तो रिमार्क एक नाउन है, ठीक है। नाउन के बगल में क्या आएगा यहां पर? एडजेक्टिव आएगा, ठीक है। अब एक ऐसा एडजेक्टिव चाहिए जो रिमार्क के साथ आ सकता है। रिमार्क कैसे हो सकते हैं? रिमार्क गुड रिमार्क हो सकते हैं, बैड रिमार्क हो सकते हैं, अब्यूसिव रिमार्क हो सकते हैं, ठीक है। तो रिमार्क कैसा हो सकता है, यानी ये एक नाउन है और यहां पर आपको एक एडजेक्टिव चाहिए, और एडजेक्टिव कौन सा है इसमें? ऑब्लिटरेट वर्ब है, कंट्रोवर्ट वर्ब है, स्टोन वॉल वर्ब है, फैचुअस फैचुअस एक एडजेक्टिव है, फैचुअस का अर्थ होता है सिली, सिली रिमार्क आप बोल सकते हैं। आपका आंसर आ गया फर्स्ट। जब फर्स्ट में, पहले में सही है तो दूसरे में अपने आप वो सही हो जाएगा। एक ऑप्शन यदि आपको लगता है कि फर्स्ट में सही है तो सेकंड को तो आपको पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। सेकंड को आपको तभी पढ़ना है जब आपको लगे कि कुछ कंफ्यूजन या डाउट क्रिएट हो रहा है। यदि आप श्योर हैं कि यहां पर यही आंसर आ सकता है तो इसका आपको सेकंड पढ़ने की जरूरत नहीं है और यहां पर आप टाइम बचा सकते हैं। इस चीज की आपको प्रैक्टिस करनी है टेस्ट सीरीज में, इस ट्रिक को आपको अप्लाई करना है टेस्ट सीरीज में, ठीक है। तो फैचुअस यानी सिली होता है, तो सिली इसमें आएगा, फर्स्ट में इसमें सिली आपका सही आंसर होगा। फैचुअस मतलब इडियोटिक या सिली, फैचुअस मतलब इडियोटिक या सिली। ऑब्लिटरेट मतलब वाइप आउट या डिस्ट्रॉय, ठीक है। कंट्रोवर्ट यानी रिफ्यूट या इनवैलिडेट, रिफ्यूट का अर्थ होता है किसी चीज का खंडन करना, रिफ्यूट, ठीक है। स्टोन वॉल का अर्थ होता है डिले करना किसी चीज को, स्टोन वॉल मतलब किसी चीज को डिले करना। तो ये यहां पर आपके वर्ड मीनिंग भी सारे याद होते जा रहे हैं। यहां पर हम देखते हैं he could not endure his financial failure but he could not bear the, bear the, यहां पर क्या आएगा, यहां पर आपको एक नाउन चाहिए। इस सेंटेंस को थोड़ा समझते हैं। He could not endure his, he could endure his financial failure. जो उसकी फाइनेंशियल फेलियर थी, जो उसकी पैसा कमाने की जो अक्षमता थी, पैसा कमाने में वो असमर्थ था, उसको वो सहन कर सकता था। ही कुड इंड्योर, इंड्योर मतलब सहन करना, ठीक है। He could endure his financial failure, अपनी फाइनेंशियल फेलियर को वो इंड्योर कर सकता था, उसको वो सहन कर सकता था, बट वो सहन नहीं कर सकता था। बट का मतलब है कि यहां पर जो सेंटेंस आएगा वो इसका अपोजिट होगा, ठीक है। मतलब वो इस चीज को सहन कर सकता था लेकिन इस चीज को सहन नहीं कर सकता था। But he could not bear the, लेकिन वो उस चीज को सहन नहीं कर सकता था। That his foes heaped upon him, उस चीज को सहन नहीं कर सकता जो उसके फ्रेंड ने उसके ऊपर किया था। अब फोज क्या करते हैं, फोज जो आपके दुश्मन होते हैं वो आपके साथ दोस्ती तो करेंगे नहीं, आपके साथ क्या काम कर सकते हैं नॉर्मली? आपके जो दुश्मन हैं, ये कॉमन सेंस का क्वेश्चन है, मैं आपसे पूछ रहा हूं कि आपके दुश्मन आप, आपके साथ क्या करेंगे? आपको नीचा दिखाएंगे, आपको बदनाम करेंगे, इस तरह का वर्ड। तो इस तरह का एक वर्ड चाहिए यहां पर, बदनामी से रिलेटेड या इस तरह का एक वर्ड चाहिए आपको, जिसको हम बोलते हैं डिफेमेशन, ठीक है। और यहां पर क्या चीज चाहिए आपको? यहां पर आपको नाउन चाहिए, क्योंकि बेयर वर्ड लगा हुआ है। बेयर का मतलब है सहन करना, किस चीज को सहन करना, तो वहां पर जो चीज आएगी वो नाउन के फॉर्म में आएगी, ठीक है। अब देखिए यहां पर डेसीमेट वर्ब है, ठीक है, वेंचरसम, वेंचरसम मतलब जो हिम्मती होता है, मतलब ये एक एडजेक्टिव हुआ। मैनरिज्म क्या हुआ, एक नाउन हुआ। और किसी व्यक्ति को नीचा दिखाना या उसको बदनाम करना, उसको हम बोलते हैं कैल्यूमनी। तो कैल्यूमनी यहां पर सही आंसर होगा। ठीक है, कैल्यूमनी नाउन भी है और, और यहां पर सही भी आ रहा है, तो इसलिए यहां पर आपका जो सही आंसर होगा वो होगा कैल्यूमनी। आई होप आपको ये एक्सप्लेनेशन जो है ये अच्छा लग रहा है और समझ में आ रहा है। और इसी तरीके से यदि आप क्वेश्चंस को करते हैं तो पूरी एक्यूरेसी के साथ, 100% एक्यूरेसी के साथ आप इन क्वेश्चंस को विद इन सेकेंड्स कर सकते हैं। ठीक है, और यही चीज आपको चाहिए। डेसीमेट का मतलब होता है डिस्ट्रॉय, बर्बाद करना। डेसीमेट मतलब डिस्ट्रॉय, बर्बाद करना। ठीक है, हमने कुछ वर्ड और पढ़े थे, जैसे एनिहिलेट था, एक्सटर्पेट था, उनका मतलब भी डेसीमेट होता है। कैल्यूमनी मतलब स्लेंडर, बदनाम करना। ठीक है, डिफेमेशन, बदनामी, स्लेंडर, ये भी एक अच्छा वर्ड है, S L A N D E R, slander. Venturesome, जो, जो वेंचर को पसंद करता है, जो वेंचर को पसंद करता है, ही इज कॉल्ड वेंचरसम, मतलब जो, जो हिम्मती है या डेयरिंग है, ठीक है, जो डेयरिंग है या जो एंटरप्राइजिंग है या जो इंट्रेपिड है। इंट्रेपिड का मतलब है जो निडर है, क्योंकि ट्रेपिडेशन का मतलब होता है डर, इसलिए इंट्रेपिड का मतलब होगा निडर। इंट्रेपिड, ये बहुत अच्छा वर्ड है, इंट्रेपिड। चलिए यहां देखते हैं, she dropped her head then with a, with a. अब देखिए यहां पर भी वही ट्रिक बताऊंगा। मूवमेंट क्या है, नाउन है, यहां पर एक वर्ब चाहिए, सॉरी सॉरी सॉरी, यहां पर एक आपको एडजेक्टिव चाहिए। मूवमेंट तो एक नाउन है, मूवमेंट एक नाउन है, नाउन को मॉडिफाई करेगा एडजेक्टिव। ठीक है, ए इसलिए लगा हुआ है क्योंकि मूवमेंट एक नाउन है और इस नाउन को मॉडिफाई करेगा एडजेक्टिव, तो यहां पर एक ऐसा एडजेक्टिव चाहिए जो मूवमेंट के साथ जा सके। ठीक है, अब देखते हैं एडजेक्टिव, एफल्जेंट, रक्सन, सीद, ब्रस्क। ब्रस्क एक ऐसा, एक ऐसा मूवमेंट होता है जो एब्रप्ट होता है। ठीक है, तो एब्रप्ट इसमें आ सकता है। यहां हम देखते हैं and then I made a movement, यहां पर भी एक मूवमेंट चाहिए। And one of the remaining post of the vanished fence leaped up in the field of my glass. यहां पर भी आपको एक ऐसा वर्ड चाहिए जो, जो एब्रप्ट, एब्रप्ट एक्शन को दिखाता है, तो यहां पर आपका आंसर होगा ब्रस्क। इफ्यूलजेंट मतलब शाइनिंग ब्राइटली, इफ्यूलजेंट मतलब शाइनिंग ब्राइटली, ठीक है, इफ्यूलजेंट। रक्षण का अर्थ होता है अ डिस्टर्बेंस और क्वेरल, रक्षण। सीथ का अर्थ होता है of a person be filled with intense but unexpressed anger. Seethe एक ऐसा व्यक्ति जो गुस्से में तो है लेकिन उसको दिखा नहीं रहा है, सीध। ठीक है, ब्रस्क का मतलब होता है abrupt, abrupt offend in speech और मैनर, अपनी स्पीच और मैनर में एब्रप्ट होना मतलब अचानक से किसी, किसी मूवमेंट को, किसी काम को करना, उसको हम बोलते हैं ब्रस्क।
इसको देखते हैं। Tom's extreme for disputes keep him from getting into argument. देखिए यहां पर मैं एक ट्रिक बताता हूं आपको। एक्सट्रीम, टॉम्स एक्सट्रीम, एक्सट्रीम हम किस चीज से पहले लगाते हैं? एक्सट्रीम हम लगाते हैं नाउन से पहले, ठीक है। Extreme hard work, extreme preparation, extreme hard work या एक्सट्रीम एंक्शसनेस, एक्सट्रीम एंजाइटी, मतलब एक्सट्रीम से पहले यहां पर आपको एक नाउन चाहिए, ठीक है। अब इस सेंटेंस को पढ़ लेते हैं। Tom extreme for disputes keeping keeps him from getting into argument, मतलब कौन सी ऐसी चीज है जो उसको आर्ग्यूमेंट से दूर रखती है, keep him from getting into argument, ठीक है। विथ हिज टेम्परामेंटल वाइफ, उसकी जो वाइफ है वो टेम्परामेंटल है, वो थोड़ी सी लड़ाकू टाइप की है, लेकिन वो जो टॉम है उसको वो डिस्प्यूट से, वो अपने आप को इन डिस्प्यूट से दूर रखता है क्योंकि उसका नेचर कैसा है वो चीज यहां पर आएगी, ठीक है। अब मैं देख लेता हूं यहां पर, देखिए यहां पर एक ऐसा वर्ड चाहिए जो डिस्प्यूट को पसंद नहीं करता। टॉम एक्सट्रीम, यहां पर जैसे डिसलाइक एक वर्ड आ सकता है, dislike, Tom extreme dislike for dispute keeps him from getting into argument, मतलब चूंकि टॉम डिस्प्यूट्स को डिसलाइक करता है और ये चीज उसको आर्ग्यूमेंट में जाने से मना करती है या नहीं जाने देती, ये चीज उसके अंदर है। तो यहां पर आपको कुल मिला के क्या चाहिए, यहां पर आपको डिसलाइक का इक्विवेलेंट वर्ड चाहिए, और डिसलाइक का इक्विवेलेंट जो वर्ड है वो है एंटीपैथी। एंटीपैथी जो है वो डिसलाइक का इक्विवेलेंट वर्ड है, तो यहां पर आपका आंसर होगा थर्ड, ठीक है। कंसीव्ड सो स्ट्रॉन्ग एन, देखिए यहां पर भी एन लगा हुआ है, ए और एन है वैसे, लेकिन यहां पर भी एंटीपैथी आएगा। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को करना है। कैडावर जो है उसको, उसका मतलब होता है डेड बॉडी या रिमेन्स, कैडावर। डाउटी का अर्थ होता है टफ या इंडोमिटेब, इंडोमिटेबल, जिसको दबाया नहीं जा सकता उसको हम बोलते हैं डाउटी, इंडोमिटेबल, ठीक है। कैडावर मतलब डेड बॉडी, कैडावर मतलब डेड बॉडी, डाउटी <clears throat> मतलब जिस जो इंडोमिटेबल है, एंटीपैथी मतलब जो डिसलाइक, एंटीपैथी हम बोलते हैं डिसलाइक को या एवर्जन को, और फ्रैकस हम बोलते हैं क्वेरल को। फ्रैकस, फ्रैकस को आप याद कर सकते हैं फ्रैक्शन से, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने ये क्वेश्चंस आपको इसमें एक्सप्लेन किए हैं और करीब 40 या 50 के आसपास वर्ड भी इसके थ्रू मैंने आपको सिखाए हैं। इस पूरे वीडियो क्लास को या दो या तीन बार आप देखते हैं तो काफी सारे वर्ड्स आपको याद हो जाएंगे। और मैंने जो ट्रिक आपको सिखाई है, मैंने जो लॉजिक अप्लाई करना सिखाया है, उसको आपको अप्लाई करना है, तभी इस वीडियो को देखने का कोई मतलब है। और इस ट्रिक को आपको अप्लाई करना है जब आप ऑफलाइन प्रैक्टिस करते हैं या ऑनलाइन प्रैक्टिस करते हैं टेस्ट सीरीज में, इस, इन tricks को पूरी तरीके से अप्लाई करना है और tricks की मदद से आप ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं कम से कम टाइम में। और यही इस वीडियो क्लास का पर्पस था, ठीक है। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। इस वीडियो क्लास का फीडबैक आपको जरूर देना है, ग्रुप्स में भेजिए या इस ईमेल आईडी पर भेजिए। तो इस वीडियो क्लास को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.